Hello friends, welcome back to our channel PLANTSLOVER. तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे तरह से होंगे। तो जैसे कि आप लोग देख सकती हैं कि मैं आप लोगों को इस टाइम 4 o'clock का प्लांट दिखा रही हूँ। इसे GulEAbbasi के नाम से भी जाना जाता है। GulEAbbas के नाम से इसको जाना जाता है और इंग्लिश में इसे 4 o'clock कहा जाता है। और आप देख सकते हैं इसे 4 o'clock इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये जो फ्लावर होते हैं ये 4 बजे खिलते हैं और पूरी रात के लिए रहते हैं और जब सुबह की धूप निकलती है तो ये मुरझा जाती हैं, इसलिए इनको 4 o'clock का फ्लावर कहा जाता है। और ये प्लांट काफ़ी आसानी से हमारे गार्डन में सालों साल बना रहता है और इसे केयर की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। ये अपने आप एक प्लांट से कई प्लांट बनाता है और इसकी सीड्स पूरे गार्डन में गिरती रहती है। कम से कम इसे लाए हुए मुझे 2 साल हो रहा है और 2 साल में मैंने कम से कम इसके सौ डेढ़ सौ से ज़्यादा प्लांट तैयार करे हैं और उनमें से कई प्लांट मैंने हटा भी दिए, बहुत सी सीड्स मैंने फेंक भी दी क्योंकि इतने ज़्यादा प्लांट्स मैं अपने गार्डन में नहीं लगा सकती हूँ। मेरा गार्डन थोड़ा छोटा है, आपको पता है। और इसकी केयर बस आप इसको पानी देती रहिए और इसको जो है 2 महीने में भी फर्टिलाइज़र दे दीजिए या फिर जब इसका सीज़न आए तो आप इसे फर्टिलाइज़र दे दीजिए। ये प्लांट देखिए, इस तरह से इसका बल्ब होता है और उस पर नीचे रूट्स निकलती हैं। देख सकती हैं आप। सारे प्लांट्स मैं आपको दिखाती हूँ जो मैंने सीड से प्रिपेयर किए हैं। इनकी सॉइल आपको garden soil, river sand, vermi compost, नीम की खली और मस्टर्ड केक का पाउडर थोड़ा सा मिलाकर इनकी सॉइल अच्छे से तैयार कर लीजिए और इसकी मिट्टी अच्छे वेल ड्रेन्ड वाली बनाइए। फुल सनलाइट का प्लांट है, इसे अच्छी तरह से फुल सन में रखिए। ये प्लांट देखिए, छोटे-छोटे सब मैंने तैयार करे हैं। अब इनको ट्रांसप्लांट करने के बारे में सोच रही हूँ तो एक प्लांट मैं आपको ट्रांसप्लांट करके दिखाऊंगी आज। आप इसे ठंड में मस्टर्ड केक का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं और गर्मी पड़ने पर आप इसमें किचन वेस्ट का फर्टिलाइज़र दीजिए क्योंकि मस्टर्ड केक का फर्टिलाइज़र गर्म होता है, वो आपके प्लांट की रूट को ख़राब कर सकता है। इसमें ब्लैक कलर के सीड्स होते हैं, मैं आपको दिखाऊंगी, अभी मेरे पास सीड्स नहीं हैं। और देखिए, मैंने आपको किचन वेस्ट भी इस सॉइल में मिला सकते हैं आप। मैंने इसमें अच्छी तरह से कंपोस्ट मिलाया हुआ है। मैं क्या करती हूँ, किचन वेस्ट का क-, कंपोस्ट मैं कैसे तैयार करती हूँ, मैं किसी भी पॉट के नीचे जो हूँ सब्ज़ी की जो छिलके होती हैं, जैसे लहसुन का छिलका, प्याज का छिलका, ये सब जो है पॉट के नीचे रख देती हूँ। लीव्स जो होती है उसको पॉट के नीचे रख देती हूँ और उसके ऊपर मैं मिट्टी डाल देती हूँ और रिवर सैंड और वर्मी कंपोस्ट और, अ, मस्टर्ड केक को मिलाकर मैं अपनी सॉइल तैयार कर लेती हूँ। और इसके बाद जब मैं एक साल बाद अपनी पॉट की मिट्टी को पलटती हूँ तो वो पूरा अच्छा सा कंपोस्ट तैयार हो जाता है। और जो कंपोस्ट तैयार होता है, आप उसमें प्लांट लगाइए, आपके प्लांट बहुत ही अच्छा ग्रो करते हैं और उनको फर्टिलाइज़र की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। ये प्लांट कटिंग से आसानी से लग जाता है, मगर इसे कटिंग से लगाने की कोई ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि ये खुद ही इतने ज़्यादा सीड्स देता है। या आपको एक साल में कम से कम पचास साठ से ज़्यादा सीड्स देता है एक सिंगल प्लांट, और इनकी जर्मिनेशन की ग्रोथ जो होती है वो भी बहुत अच्छी होती है।